जय हिंद दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं SSC Constable GD भर्ती 2023 के अंतर्गत एग्जाम पास करने के लिए यानी कि सीबीटी एग्जाम क्वालिफाई करने के लिए मिनिमम जो है कितना मार्क्स आपको लाना होगा। तो दोस्तों मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स के बारे में आज की इस वीडियो में आपको बताएंगे SSC constable GD exam qualify करने के लिए। इसके अलावा इसका एग्जाम कब से शुरू होगा आप सभी को पता होगा, इसका एग्जाम डेट ऑलरेडी आपका आ चुका है, तो एग्जाम डेट भी आपको बताएंगे कब से इसका एग्जाम शुरू होने वाला है। तो अगर आप भी SSC Constable GD भर्ती 2023 की तैयारी कर रहे हैं और इसकी फॉर्म अप्लाई कर दिए हैं तो ये वीडियो आपके लिए इम्पोर्टेंट है। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि SSC Constable GD रिलेटेड सभी अपडेट इस चैनल पर आपको देखने को मिलेंगे। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे बात करें SSC Constable GD भर्ती 2023 के अंतर्गत जो है मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स के बारे में, यानी कि कितना जो है इसमें मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स इस बार आपका रखा गया है। तो देखेंगे चौदह नंबर जो पैराग्राफ है SSC Constable GD के नोटिफिकेशन का, उसमें आपको देखने को मिल जाएगा मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स के बारे में। तो देखिए दोस्तों, अगर आप सभी अनरिजर्व कैटेगरी के कैंडिडेट है यानी कि जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट है तो वैसे कैंडिडेट के लिए जो है तीस परसेंट यहाँ पे रखा गया है मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स, यानी कि तीस परसेंट का मतलब ये हो गया कि आपका एक सौ साठ मार्क्स का जो है टोटल एग्जाम है और इसका जो है तीस परसेंट आपको मिनिमम जो है लाना होगा। तो दोस्तों तीस परसेंट यहाँ पे मिनिमम जो है अड़तालीस नंबर आपका हो गया, यानी कि अड़तालीस मार्क्स, फोर्टी एट एट मार्क्स जो है अगर आपका आता है अनरिजर्व से है तो आप जो है क्वालिफाई हो जाएंगे, यानी कि ये मिनिमम क्वालिफाइंग आपका मार्क्स है अड़तालीस नंबर। इसके अलावा दोस्तों ओबीसी या ईडब्ल्यूएस से है तो इसके लिए जो है टोटल मार्क्स का जो है पच्चीस परसेंट आपका रखा गया है। तो इसके अंतर्गत बात करें तो देखिए दोस्तों, इसमें जो है आपको चालीस नंबर लाना होगा मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स, इसमें जो है चालीस नंबर आपका रखा गया है। इसके अलावा दोस्तों ऑल अदर कैटेगरी, बाकी जितने भी कैटेगरी है एस सी एस टी, इन सभी के लिए जो है बीस परसेंट आपका टोटल मार्क्स का जो है रखा गया है। तो दोस्तों इसका आपका बत्तीस नंबर हो जाएगा। तो यहाँ पे अनरिजर्व के लिए आपका अड़तालीस, इसके अलावा ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए चालीस और बीस परसेंट आपका अदर कैटेगरी के लिए, तो ये जो है आपका बत्तीस नंबर हो गया। तो दोस्तों ये जो है आपका मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स है अलग अलग कैटेगरी का। देखिए दोस्तों, आप सभी को बता दें इतना नंबर अगर आपका आता है तो ये ज़रूरी नहीं है कि आप जो है पीईटी पीएसटी के लिए एलिजिबल होंगे, लेकिन इससे अगर आपका कम आता है तो डायरेक्ट आप फेल हो जाएंगे, यानी कि इससे कम अगर आपका आता है तो आप फेल माने जाएंगे। और काफ़ी सारे स्टेट ऐसे हैं जैसे कि नॉर्थ ईस्ट के जो है कुछ ऐसे स्टेट है, इसके अलावा दोस्तों साउथ एरिया के कुछ ऐसे स्टेट है जहां पे मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स आने पर भी स्टूडेंट का सिलेक्शन हुआ है पिछले बार। तो काफ़ी सारे स्टेट में जो है मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स पर भी सिलेक्शन हो जाता है। हालांकि सभी स्टेट में ऐसा नहीं होता है, लेकिन जो नॉर्थ ईस्ट के स्टेट है और साउथ एरिया के स्टेट है उधर जो है ऐसा देखने को मिलता है। तो देखिए दोस्तों, ये आप सभी को समझ में आ गया होगा कि क्या क्वालिफाइंग मार्क्स है। और आप सभी हमेशा टारगेट रखिए 160 मार्क्स का आपका एग्जाम है। और अगर आप सभी जो है जो भी चॉइस आप सभी फर्स्ट दिए होंगे फॉर्म अप्लाई करते समय, अगर उसे आप सभी लेना चाहते हैं तो आप टारगेट रखिए 160 में जितना हो सके हाईएस्ट स्कोर करने के लिए। दोस्तों मिनिमम 140 प्लस का टारगेट आप सभी लेकर चलिएगा, तभी जाकर आपका फाइनल सिलेक्शन होने की पूरी संभावना रहेगा। क्योंकि इस बार वैकेंसी थोड़ा सा कम है पिछले बार के तुलना में, तो थोड़ा सा कट ऑफ जो है इस बार जो है पिछले बार के तुलना में ज़्यादा ही आपको देखने को मिलेंगे। हालांकि अगर पोस्ट की संख्या बढ़ता है तो कट ऑफ थोड़ा कम हो जाएगा, लेकिन दोस्तों अगर यही छब्बीस हज़ार ही आपका पोस्ट रहता है तो कट ऑफ जो है थोड़ा सा ज़्यादा देखने को आपको मिलेंगे। तो इसलिए आप सभी प्रयास कीजिए जितना हो सके उतना मार्क्स लाने के लिए, और मिनिमम जो क्वालिफाइंग मार्क्स था वो मैंने आप सभी को यहाँ पे बता दिए हैं। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए जो एनसीसी किए हैं कैंडिडेट, तो अगर आप सभी के पास एनसीसी सर्टिफिकेट होगा, चाहे सी का हो, बी का हो या ए का, तो आपको जो है अगर सी का है तो टोटल जो है पाँच परसेंट आपको मिल जाएगा, यानी कि 160 नंबर का जो है पाँच परसेंट आप सभी कैलकुलेट कर लीजिएगा, आठ आपका आएगा। तो इतना जो है अलग से आपको नंबर दिया जाएगा। अगर बी सर्टिफिकेट है तो तीन परसेंट टोटल मार्क्स का आपको अलग से मिलेगा, और अगर ए सर्टिफिकेट है तो दो परसेंट आपको अलग से जो है टोटल मार्क्स का मिलेगा। तो जिसके पास एनसीसी सर्टिफिकेट होगा वैसे कैंडिडेट को जो है यहाँ पे कुछ नंबर जो है अलग से दिए जाएंगे। तो ये आप सभी को यहाँ पे दिया गया है, अगर आपके पास है तो आपके लिए बेनिफिट है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे देख लीजिए एग्जाम डेट के बारे में, एग्जाम आपका कब से शुरू होगा। तो देखिए दोस्तों एग्जाम की बात करें तो आपका कांस्टेबल जीडी का जो एग्जाम है, SSC Constable GD का, वह 20 फरवरी से आपका शुरू हो रहा है। 20 फरवरी से लेकर 12 मार्च तक आपका चलेगा। तो आप सभी यहाँ पे 20 फरवरी से आपका एग्जाम शुरू होगा। आपके पास समय ज़्यादा नहीं है, आप सभी मानकर चलिए कि अभी ढाई महीना आपके पास यानी कि समय है, तो आप सभी जो है इसी दिन में जो है आपको तैयारी करना है। टोटल पचहत्तर डे आप सभी मानकर चल सकते हैं कि पचहत्तर डे जो है आपके पास अभी समय है। तो दोस्तों आपको इसी के अकॉर्डिंग तैयारी करना है। 20 फरवरी से एग्जाम है और हमेशा टारगेट रखिए हाईएस्ट स्कोर करने के लिए, ताकि फाइनल सिलेक्शन में कोई प्रॉब्लम ना हो। तो कोई भी सवाल हो कमेंट सेक्शन में बताइएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।